Bholaa का पहला review निकल कर आ चुका है सामने। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल bollywood dome पर। अब कई लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि भैया फिल्म तो 30 मार्च के दिन रिलीज होने वाली है, तो आज चार दिन पहले कैसे ये review निकल कर आ गया? तो सेंसर बोर्ड के कुछ सदस्यों को ये फिल्में दिखाई जाती है ताकि इन फिल्मों को सेंसर सर्टिफिकेट दिया जा सके। उन्हीं सदस्यों में से कुछ लोग होते हैं जो कि इन मूवीज का रिव्यूज करते हैं। हर movie को सेंसर बोर्ड के सदस्यों और कुछ क्रिटिक्स को पहले ही दिखाया जाता है, इनके लिए कुछ स्पेशल स्क्रीनिंग रखी जाती है जिसके आधार पर यह review निकल कर आया है। और इस review में Bholaa के बारे में जो कहा गया है वो एक चौंकाने वाली बात है। इस review से Bholaa के बारे में जो भी खुलासे हुए उसे जानने के बाद Bholaa को लेकर आपकी एक्साइटमेंट और भी बढ़ने वाली है। इस review में बताया गया है कि फिल्म में Ajay Devgn, Tabu और उनके अलावा किस किस का कैमियो है। और इस review में यह भी बताया गया है कि Ajay Devgn का फेस ऑफ किसके साथ होने वाला है। तो चलिए बगैर किसी देरी के फटाफट से हम भी जान लेते हैं कि किसने किया है Bholaa का यह फर्स्ट review और क्या कुछ कहा है और कितने स्टार मिले हैं Bholaa को। इस मार्च को साल की अहम फिल्मों में शुमार Bholaa रिलीज होगी। Ajay Devgn स्टारर और निर्देशित Bholaa बीते लंबे वक्त से चर्चा में बनी हुई है। इसके ट्रेलर व गानों को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिला है। फिल्म के रिलीज के चार दिन बाकी है, लेकिन इससे पहले ही फिल्म का फर्स्ट review सामने आ गया है। Bholaa का ट्विटर review सामने आया है जिसमें इसे एक बेहतरीन फिल्म बताया गया है। दरअसल ट्विटर पर ऑलवेज बॉलीवुड नाम के एक हैंडल ने Bholaa का review किया है। Bholaa को review में चार स्टार दिए गए हैं। ट्वीट में लिखा है कि Bholaa एक बेहतरीन फिल्म है। फिल्म तेजी से आगे बढ़ती है जिसमें दमदार स्टोरी के साथ में एक्शन और इमोशन भरपूर है। वहीं विजुअल भी शानदार है। Ajay Devgn ने उम्दा काम किया है। वहीं Tabu ने भी स्क्रीन पर पूरा दम दिखाया है। वाकई यहाँ फिल्म सभी को देखनी चाहिए। बता दें कि इस ट्विटर हैंडल के बारे में अधिक जानकारी नहीं है, लेकिन बॉलीवुड लाइफ की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि ये review सेंसर बोर्ड से जुड़े किसी सदस्य की ओर से सामने आया है। बता दें कि Bholaa 30 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। Bholaa में एक्टिंग करने के साथ ही इसका निर्देशन भी खुद Ajay Devgn ने किया है। फिल्म में अजय और Tabu के साथ ही अमला पॉल, संजय मिश्रा, मकरंद देशपांडे, दीपक डोबरियाल और श्रद्धा दुबे भी अहम किरदारों में नजर आएंगे। याद दिला दे कि Bholaa तमिल फिल्म kaithi का हिंदी रीमेक है। लोकेश नागराज के निर्देशन में बनी kaithi में एक्टर कार्ति ने दमदार रोल निभाया था। गौरतलब है कि Ajay Devgn की आखिरी रिलीज फिल्म दृश्यम टू हिट साबित हुई थी। वहीं अब अजय देवगन जल्दी ही Bholaa में नजर आएंगे, जिसका कि निर्देशन भी उन्होंने ही किया है। Bholaa में Ajay Devgn के साथ ही Tabu लीड रोल में नजर आएंगे। फिल्म थ्री डी में रिलीज होगी। बता दें कि Bholaa के बाद Ajay Devgn मैदान, औरों में कहां दम था, सिंघम अगेन और नाम में नजर आएंगे। तो दोस्तों, जिस ट्विटर हैंडल से ये review लिखा गया है वो वेरीफाइड ट्विटर हैंडल है, तो कहा जा सकता है कि इस पर ट्रस्ट किया जा सकता है। और ट्रस्ट करने की बात ही कहां से आती है? Ajay Devgn की movie है, Bholaa है, जिस तरह का बज़ बना हुआ है तो उससे जाहिर है कि ये movie कमाल करने वाली है। आप कितने एक्साइटेड हैं इस movie को लेकर कमेंट करके मुझे जरूर बताना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से कर दीजिए।